मानसून के सीजन में साप काटने की घटनाएं अक्सर बढ़ जाती है खास कर ग्रामीड इलाकों से आए दिन ऐसी खबरे आती रहती हैं कई बार साप काटने के बाद लोग ततकाल डॉक्टर के पाई जाने के बजाएं दूसरे चकरों में पढ़ जाते हैं तो चलिए हम आपको बता रहे हैं कि अगर किसी को साप काट ले तो कौन से हैं वो पाँच काम जो आपको तुरंद करने चाहिए और इन गलतियों से बचना चाहिए पहला साप अगर काट ले तो कोशिश करें कि यह जगा पर काटा है शरीर का वो हिस्सा बिल्कुल भी नहीं ले दूसरा साप ने जहां काटा है उजगा पर बीटा डीन या फिर स्क्रब सॉल्यूशन का इस्तमाल कर सकते हैं जबकि अगर ब्लीडिंग हो रही है तो उसे हो जाने दें और बाद में इन चीजों का इस्तमाल करें तीसरा कोशिस करें कि जल्दी से जल्दी अस्पताल पहुंचें चौथा अस्पताल में जाने से आपको ये पता चलेगा कि गहाव कितना गहरा है पाचवां साथी आपको यह भी पता चल जाएगा कि आपको जहर वाले साप ने काटा है या फिर नहीं तो दोस्तों ये थे वो पाच काम जो आपको साप कातने पर तुरंत करने चाहिए आपको ये वीडियो कैसी लगी है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और भी ऐसी रोचट जानकारियों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें